Hello student, good evening. I am Yogesh Chandra Shukla, your biology faculty. आप लोगों का बहुत स्वागत करते हैं आज की क्लास में। मुझे उम्मीद है आप लोग बेहतर, बहुत बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। सभी विद्यार्थियों को हमारा ढेर सारा नमस्कार और सभी विद्यार्थियों को हमारा आज की शाम की शुभकामनाएं। तो सभी अपने अपने इष्ट मित्रों को, दोस्तों को शेयर कर दीजिए और बता दीजिए क्लास चल रही है। और आज हम आपको पढ़ाने आए हैं चैप्टर नंबर 15। बोर्ड के लिए बहुत जरूरी है चैप्टर। मैराथन हो नहीं पा रही थी और आप लोगों का इसी हफ्ते बहुत सारे बोर्ड का एग्जाम भी है, इसलिए हमने कहा एक शॉट में तो नहीं, शॉट दो में, कम से कम दो क्लास में हम इसको खत्म कर देंगे। तो आज इसकी पहली क्लास है, कल इसकी दूसरी क्लास होगी, दो क्लास चैप्टर खत्म। ठीक है, तो ये सेमी मैराथन है, हाफ मैराथन है समझ लीजिए। एक घंटे में आधा चैप्टर कवर करेंगे और आधा चैप्टर कल कवर कर देंगे। ठीक है, ये बोर्ड के बच्चों के लिए एक स्पेशल गिफ्ट है जो बच्चों को देना है हमें। तो सभी सभी अपने इष्ट मित्रों को, दोस्तों को शेयर कर दीजिए, बताइए ये क्लास चल रही है, ट्वेल्थ के लिए बहुत जरूरी है। नीट वाले बच्चे भी इस चैप्टर को जरूर देखेंगे क्योंकि इस पे भी नीट में एक से दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो ये दो क्वेश्चन नीट के लिए बहुत ही अति आवश्यक है बेटा जी, याद रखिएगा। आप इसे शेयर ही नहीं, बहुत ज्यादा शेयर करिएगा, सभी दोस्तों तक पहुंचाइएगा। क्लास चल रही है और बहुत ही ज्यादा जरूरी है, तो शेयर करिए। प्रणाम, अभिनंदन आप सभी लोगों को, शुभकामनाएं। आवाज आ रही है हमारी? Hello everyone, Prabhat, Arju Tripathi, very good evening, very good evening. Yes, live हैं स्टडी बॉय कुशवाहा। आपको कि शक ही क्यों होता रहता है भाई कि हम लाइव नहीं होंगे? क्लास चलती है बेस यस आकांक्षा राठौर, इसी समय पर क्लास चलती है हमारी। गुड इवनिंग, स्टार्ट किया जाए। सो आर यू रेडी? तैयार हैं आप लोग? आप लोग तैयार हैं? स्टार्ट की जाए आज की क्लास। आज हमें एक बहुत बेहतरीन क्लास बात करनी है, जैव विविधता एवं संरक्षण का एक जबरदस्त टॉपिक आप लोगों को। क्या दबंग है आवाज का आपका, प्लीज डायलॉग बोल दें। अच्छा, कौन सा डायलॉग बोले बताओ, उसी को बोल देता हूं मैं। नब्बे परसेंट डाटा खत्म हो गया, बहुत अच्छा हुआ है। और पिक्चर देखो तुम लोग, यही होता है तुम्हारे साथ में। ठीक है भाई, चलो अब स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट की जाए। अरे यार ये लोग कौन है रिकॉर्डेड वाले, फेंक के मारेंगे यहां से, मुंह टूट जाएगा तुम्हारा। ऐसा कैसे कुछ भी बोलते थे, लाइव खड़े हैं यार, कम से कम कभी तो इज्जत किया करो हमारी। कुछ भी अफवाह फैलाते रहते हो, यही लोग हैं जो भारत को बढ़ने नहीं दे रहे हैं, गलत एकदम। ठीक है, चलिए शुरुआत करें, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं बिना लेट किए। मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि आप लोगों के लिए नीट का, यस ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। रिजविक मलिक, यस शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों को। मैं स्टार्ट कर देता हूं, ठीक है, मैं स्टार्ट कर देता हूं, बस आप लोग बस शेयर बस कर देना सभी दोस्तों को और बता देना कि भाई टॉपिक चल रहा है। अच्छा, मैं इलेवेंथ के बच्चों को बोलना चाहूंगा, आप लोग बहुत ज्यादा कह रहे थे कि मुझे इलेवेंथ की क्लास चाहिए, इलेवेंथ की क्लास चाहिए। चैप्टर नंबर टेन है, चैप्टर नंबर इलेवन विभाजन वाला चैप्टर, कोशिका चक्र एवं कोशिका विभाजन और पौधों में परिवहन अपलोड हो चुका है, जाइए देखिए उसको। नीट वाले बच्चे भी उसे जाकर देखिएगा, आप लोगों ने अपलोड करवाया है, अब उस वीडियो को जाकर देखो और रन करने की जिम्मेदारी आपकी, खूब शेयर करिएगा उसको, सभी दोस्तों को बताओ। इलेवेंथ पढ़ना है तो मैं बहुत जल्दी वीडियोस पे वीडियो आप लोगों के लिए बना बना कर डाल रहा हूं, आप उसे जरूर देखना। Chapter number ten, chapter number eleven upload हो चुका है, आप उसे जाकर जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए एक जानकारी आप लोगों को दे देते हैं। NEET 2023 की जो बैच अभी लॉन्च हुई है, ये सीमित समय तक चलने वाला ये ऑफर, Crash Course की प्राइस वैसे तो नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में है, जो कुछ दिन के बाद ये लॉन्च होगा, ये नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको मिलेगा। लेकिन फिलहाल आप लोगों को अभी अभी लॉन्च हुआ है, इसलिए स्पेशल ऑफर है, छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आप लोगों को ये मिल जाएगा। तो छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो आप इसे खरीद लीजिए। सीमित समय के लिए ऑफर है। Zero one two four seven one five eight two five zero पे कॉल कर लें, बैच दो हजार तेईस की। आप में से बहुत सारे बच्चे दो हजार बाईस के लिए भी ज्वाइन कर रहे हैं। आप में से जो बच्चे दो हजार बाईस के लिए पढ़ना चाहते हैं, इसी साल के लिए पढ़ना चाहते हैं, इनके लिए भी सौ दिन का स्पेशल कोर्स चल रहा है। ये वैसे तो कोर्स पांच हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का है और आपको कुछ दिन में ये भी पांच हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिलेगा। ठीक है, स्पेशल ऑफर जो है दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में, मतलब मात्र तीन हजार रुपए में आपको दो हजार बाईस की तैयारी हो जाएगी। यह भी ऑफर सीमित समय के लिए है। Zero one two four seven one five eight two five zero पे कॉल करिए और अपने आप को रजिस्टर्ड करवाइए इस स्पेशल बैच में। चलिए आप लोगों के लिए लेकर आया हूं ये चैप्टर, आपको शेयर करना है, सभी दोस्तों को बताना है, बहुत ज्यादा शेयर करना है, सभी को बताना है, क्लास चल रही है। चलिए बिना लेट के हुए आज स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है जैव विविधता। चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है बच्चे जैव विविधता और एवं संरक्षण। हमें इस दुनिया के जितने भी जीव जंतु हैं उनके बारे में बात करनी है, उनके संरक्षण के विषय में बात करनी है और जानना है कि ये चैप्टर, ये टॉपिक कैसे इस दुनिया के इतनी बड़ी बड़े जीव जंतु एक साथ इस दुनिया में रहते हैं और उनका कैसे विलुप्त हो रहे हैं, उनमें खतरा क्या है और उनसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं खुद को, इस विषय पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहली बात, what is biodiversity? Biodiversity का मतलब होता है जैव और डाइवर्सिटी का मतलब होता है विविधता।
दुनिया में जितने भी जीव जंतु हैं, आप इस बात को देखते हैं कि आप मनुष्यों को ही देख लें, दुनिया में 8 बिलियंस टाइप के मनुष्य हैं। कुत्तों को देख लें तो कुत्ते, और ऐसे ही दुनिया में अगर देखें तो हजार दो हजार प्रजातियां आपको ऐसे ही दिखाई देंगी। ये सारी प्रजातियां इस दुनिया में जो हैं, ये सारी प्रजातियां जो इस दुनिया में हैं, ये एक प्रकार की विविधता को प्रदर्शित करते हैं और इस विविधता का नाम ही जैव विविधता है। इस विविधता का नाम ही जैव विविधता है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहला कॉन्सेप्ट की what is जैव विविधता, क्या चीज होती है जैव विविधता। जब हम बात करते हैं जैव विविधता की तो हमारे जैव मंडल में, इस दुनिया में जहां जीवन है, यहां बहुत सारे प्रकार की, ना केवल जाति स्तर पर, जैविक संगठन के सभी स्तर पर, कोशिकाओं के स्तर पर, वृहद अणु से लेकर जीवों वायु तक बहुत ज्यादा ही विविधता मिलती है। अलग-अलग प्रकार की कोशिकाएं हैं। आप मुझे सुन पा रहे हैं? आपस में बात करने अगर आप इधर आए हैं तो दफा हो जाइए यहां से। सुनिएगा, ये टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, मजेदार है, बस सुनते चलिए। आधा क्लास में आज ये चैप्टर खत्म कर दूंगा मैं। तो भाई इस दुनिया में जो केवल जाति के तौर पर देखा जाए तो करोड़ों जातियां हैं इस दुनिया में। अगर आपको, अ, जैविक संगठन के आधार पर देखें तो दुनिया में बहुत सारे प्रकार के मनुष्य हैं, कोशिकाएं भी हजारों प्रकार की हैं, कोशिकाएं भी हजारों प्रकार की हैं, और ये इतना ज्यादा प्रकार, इतनी ज्यादा विविधता जो है इन जीवों में है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। जैव विविधता शब्द सबसे पहले किसने दिया था? साइंटिस्ट का नाम था एडवर्ड विल्सन। से या सो नो, नीट में पूछा जाएगा, बोर्ड में पूछा जाएगा कि इस दुनिया में जैव विविधता शब्द सबसे पहली बार किसने दिया था? से यस, एडवर्ड विल्सन ने। एडवर्ड विल्सन ने सबसे पहली बार दिया था। यस नो, फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन पे बताइए कि दुनिया में सबसे पहली बार जैव विविधता शब्द, Biodiversity शब्द किसने दिया था? एडवर्ड विल्सन दिया था। इन्होंने जैविक संगठन के प्रत्येक स्तर पर उपस्थित विविधता को दर्शाने के लिए प्रचलित किया था कि इस दुनिया में जितने भी बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स हैं उन सब का एक स्तर बनाया जाए, एक क्रम बनाया जाए, और यह क्रम जो है वो कहलाता है जैव विविधता। दुनिया में तीन प्रकार की विविधताएं हो सकती हैं। दुनिया में तीन प्रकार की विविधताएं हो सकती हैं। पहला जेनेटिकल Biodiversity, आनुवांशिक विविधता। आनुवांशिक जैव विविधता का मतलब होता है, अब आप देखो भाई, इस दुनिया में आठ, मतलब कहना चाहिए 800 करोड़ लोग हैं। इस दुनिया में 800 करोड़ लोग हैं बेटा, यहां पर सुनिएगा, 800 करोड़ लोग हैं इस दुनिया में, और ये 800 करोड़ टाइप के लोग सबका आनुवांशिक पदार्थ अलग-अलग है। मेरा डीएनए अलग, आपका डीएनए अलग, दुनिया में हर किसी का डीएनए अलग-अलग है। तो हम सभी मनुष्य हैं, हम सभी मनुष्य हैं, लेकिन सबके अंदर आनुवांशिक रूप से विविधता है, that's why ये आनुवांशिक विविधता कहलाती है। इसके बाद कुछ लोग जो हैं आनुवांशिक रूप से हो सकता है विविध हो, पर जाति के तौर पर भी अलग होते हैं, तो इसे अपन कहेंगे जाति विविधता।
जाति विविधता का मतलब होता है कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक ही प्रकार के, जैसे हम लोग मनुष्य हैं तो हम सब एक जाति हो गई, फिर दूसरी प्रजाति डॉग की हो गई, फिर भालू की हो गई, फिर शेर की हो गई, फिर कुत्ते की हो गई, फिर हाथी की हो गई, ये सब भी एक प्रकार की प्रजाति हो गई, को विविधता कहते हैं। ठीक है, ये पार्ट हो गया यहां पर। इनके अलावा तीसरा पॉइंट आता है इकोलॉजिकल। इकोलॉजिकल का मतलब हो गया यहां पर उनके पास में जो, आ, बायो, जो जिस क्षेत्र में वो रहते हैं, इकोलॉजिकल तौर पर हो गया उनका। तो जहां पर भी वो क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में रहते हैं उसके हिसाब से विविधता, कोई भारत है, कोई पाकिस्तान है, कोई अफगानिस्तान है, कोई इंग्लैंड है, कोई अमेरिका है, कोई, सब कोई अलग अलग है ना। तो इसलिए दुनिया में तीन प्रकार की डाइवर्सिटीज होती हैं बच्चे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड में ट्वेल्थ में कई बार पूछा गया है। आप लोग यहीं के यहीं रट्टा मारो से यस यदि ये बात समझ में आ गई तो। <coughs> दुनिया में तीन प्रकार की विविधताएं होती हैं बच्चा लोग। सबसे पहली विविधता का नाम होता है कि आनुवांशिक विविधता, फिर आती है जाति विविधता, और फिर तीसरा पार्ट आता है जिसे अपन इकोलॉजिकल कहते हैं। इकोलॉजिकल का मतलब होता है जहां पर पर्यावरणीय विविधता, जिसे अपन क्या कहेंगे, पर्यावरणीय विविधता। दुनिया में सबसे बड़ी विविधता पर्यावरणीय विविधता है। फिर इसके बाद जो आती है वो जाति, और फिर जाति हो सकता है समान हो तो आनुवांशिक रूप से विविधता होती है। पहला कॉन्सेप्ट आपके सामने है, पहला कॉन्सेप्ट आनुवांशिक विविधता के एग्जाम्पल को देख रहे हैं हम यहां पर। आनुवांशिक विविधता का एकदम सीधा सा कॉन्सेप्ट है कि हम सब जो हैं वो मनुष्य हैं, है ना, हम सब के सब मनुष्य हैं। लेकिन जापान के इंसान को देखो अलग प्रकार का, चाइना के इंसान अलग प्रकार का, अफगानिस्तान का इंसान अलग प्रकार का, इंग्लैंड का इंसान अलग प्रकार का, मैं अलग प्रकार का, तुम अलग प्रकार के, तुम और तुम्हारे भाई अलग अलग प्रकार के। मतलब कौन है जो इंसानों को ही इंसानों से अलग कर रहा है? उसमें भी विविधताएं दिखाई दे रही हैं, उसमें भी अलगपन कुछ नजर आ रहा है, कुछ डिफरेंस नजर आ रहा है, कुछ अलग दिखाई दे रहा है। और ये जो अलग दिखाई दे रहा है यही विविधता है। ये जो भी अलग दिखाई दे रहा है यही तो विविधता है। और कौन लाया इसने? आनुवांशिक पदार्थ ने। मैं और मेरे पिताजी में इतना बड़ा अंतर कैसे आया? आनुवांशिक विविधता। हम दोनों का जेनेटिक मटेरियल, आनुवांशिक पदार्थ अलग है बच्चा लोग। यस प्रशांत पांडे जवाब दो यहां पर। एक जाति आनुवांशिक स्तर पर अपने वितरण क्षेत्र में बहुत विविधता दर्शाती है। अपने ही क्षेत्र में बहुत सारे प्रकार के डॉग हो सकते हैं, लेकिन ये डॉग सारे के सारे अलग-अलग हैं। तो पहली विविधता जो होती है बच्चा लोग, उसे हम कहते हैं आनुवांशिक स्तर की विविधता। एग्जाम्पल देखो, हिमालय के अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग समय पे एक ही एक प्लांट है जिसका औषधीय प्लांट नाम है राउवोल्फिया वेमिटोरिया। इसका नाम याद रखिएगा, नहीं तो बोर्ड में हो जाएगा कचड़ा, इसलिए याद रखिएगा।
ठीक है, मेरी बात समझ में आइएगा यहां पर। बिल्कुल पहला पॉइंट, जिस चीज पे मैं डब्बा लगा दूं समझ लो बोर्ड में नीट में वहीं से क्वेश्चन आएगा। आनुवांशिक विविधता का एग्जाम्पल क्या है? राउवोल्फिया वोमिटोरिया। अब होता क्या है भाई, आनुवांशिक रूप से विविधता कहीं पर ऐसा, कहीं पर बड़ा, कहीं पर किसी भी प्रकार का, सबके सब राउवोल्फिया वोमिटोरिया ही है, लेकिन इनसे एक विशेष प्रकार का केमिकल मिलता है रेस्पेरिन। रेस्पेरिन जो है दवाई है, रेस्पेरिन दवाई मिलती है और सब में अलग-अलग मात्रा की मिलती है, किसी में कम मात्रा में, किसी में ज्यादा मात्रा में, किसी में और ज्यादा मात्रा में, किसी में बिल्कुल कम। तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट यह नजर आता है कि दुनिया में राउवोल्फिया जो है वो एक प्रकार का नहीं है। हिमालय की चोटियों में राउवोल्फिया बहुत सारी संख्या में पाया जाता है, ठीक है, और सब में रेस्पेरिन की मात्रा अलग-अलग है। ये इस बात को प्रदर्शित करता है कि इनके बीच में विविधताएं हैं, इनके बीच में विविधताएं हैं, सबके सब आम हैं, लेकिन किसी का आम नीला, पीला, खजूरी और, और भी दुनिया टाइप का जितने प्रकार के आम होते हैं वो सब आम अलग-अलग हैं कि नहीं? तो सब में आम में ग्लूकोज सुक्रोज की मात्रा अलग-अलग हुई कि नहीं हुई? तो इसे अपन कहते हैं आनुवांशिक विविधता। मेरी बात समझ में आ रही है? तो विविधता उसके द्वारा उत्पादित सक्रिय रसायन रेस्पेरिन की क्षमता तथा सांद्रता से संबंधित हो सकती है। राउवोल्फिया एक ही प्रजाति है, एक ही जाति है, परंतु उसके अंदर पाए जाने वाले रेस्पेरिन की मात्रा बहुत ज्यादा भिन्न है। That's why हम ये कहते हैं, that's why हम ये कहते हैं कि इसमें विविधताएं हैं। समझ में आ रही है? से यस बच्चा लोग फटाफट बताइए, क्या आपको समझ में आ रहा है? क्या आपको समझ में आ रहा है? यहां पर बताइए अथर्व पटेल, यहां तक समझ में आया कि नहीं आया? इसी तरह से आप देखो कि हमारे पास में धान की लगभग जो है पचास हजार वैरायटी है, सबके सब धान है, लेकिन पचास हजार वैरायटी है बच्चा लोग। राउवोल्फिया वोमिटोरिया से क्या प्राप्त होता है? रेस्पेरिन पूछ दिया जाएगा। राउवोल्फिया वोमिटेरिया से क्या प्राप्त होता है? रेस्पेरिन। रेस्पेरिन किससे प्राप्त होता है? वोल्फिया से, राउवोल्फिया वोमिटोरिया से। यही बात याद रखनी है, यहीं पर पूछा जाएगा। यही बात क्लियर कर ली, मतलब स्मॉल मिलाते जाओ, लार्ज बनाते जाओ, देखो फिर क्या बेहतरीन होता है बोर्ड में और क्या बेहतरीन होता है नीट में। पढ़ने का यह तरीका है। बहुत दिनों से मैं आपके क्वेश्चन करवा रहा था, लेकिन चैप्टर के पढ़ाना भी बहुत जरूरी है, इसलिए बेटा अब मैंने शुरू कर दिया है ट्वेल्थ के शुरू से पढ़ाना, और मैंने आज आप लोगों के लिए ये चैप्टर भी इसीलिए लेकर आया। सो होप सो आपको बढ़िया समझ में। दुनिया में धान की, सॉरी भारत में धान की कितनी प्रजाति, डायरेक्टली याद रखो पचास हजार। एक हजार से अधिक प्रजाति तो आम की है भाई। देखो इतना सारा मैंने लिख दिया, अल्फूस, केसर, सोरिया, निगोला, अर्जुनमा, मलक्का, चौसा, मोतीचूर, हाइब्रिड, वनराज, खजुराहो, तोतापरी, कंचन, आमबेर, सरगम, जवाहर, जो भी नाम है ये सब के सब आम की प्रजातियां हैं।
They all are mangoes, ये सबके सब आम हैं, परंतु सबकी वेराइटीज देखें कितना ज्यादा है, और ये वेराइटीज इन्हें आ रही है आनुवांशिक विविधता की वजह से। ये देखो धान, देखो यहां पर धान भी सब अलग-अलग प्रकार की हैं, ये भी वेराइटीज आती है आनुवांशिक विविधता के प्रकार की। दूसरी विविधता पे पहुंचते हैं बेटा, दूसरी विविधता आती है जाति विविधता। अब विविधता आएगी जातियों में, यह इसका स्तर ही जाति है, जातियों के आधार पर विविधता। और जब हम जातियों के आधार पर विविधता देख रहे हैं तो आप देखेंगे पश्चिमी घाट में, ईस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट, हिंदू कुश, ये हिमालयन, इन सभी चीज जगहों पर कुछ खास प्रकार के जीव जंतु बहुत वैरायटी में है। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल, सारे के सारे जो हैं अलग-अलग प्रकार के हैं। देखो इनमें उभयचर की प्रजातियां देखो, सारे के सारे अलग-अलग हैं, लेकिन उभयचर तो है ना। उभयचर का मतलब होता है एम्फीबियंस, और जब हम उन्हें एम्फीबियंस कह रहे हैं तो इनकी प्रजा-, प्रजातियां देखो, ये देखो यहां पर जितने भी यहां पर फ्रॉग हैं, इतने सारे प्रकार के फ्रॉग दिखाई दे रहे हैं। They all are frog, but लेकिन सबकी जाति अलग-अलग है, ये सबकी प्रजातियां अलग-अलग हैं, और इस हिसाब से जो होता है यहां पर आपको समझ में आ जाएगा। बिल्कुल सिद्धांत राजपूत, हम कोशिश करेंगे चैप्टर खत्म होने दो, उसके बाद हम आपको जरूर 20 डेज में पूरे बोर्ड की तैयारी करवा देंगे। हर चैप्टर का सबसे पहले आप लोगों को कहानियां क्लियर होगी, ठीक है, सारे टॉपिक आप लोगों को क्लियर करा देंगे। चलिए अगले विषय पे आते हैं। तो ये देखिए हमारे भाई ईस्टर्न घाट में, पश्चिमी पूर्वी क्षेत्र में, पूर्वी क्षेत्र में, पश्चिमी क्षेत्र में, हिंदू कुश में, हिमालयन में, हर जगह वैरायटीज बहुत ज्यादा है। तीसरी वैरायटी आती है पारिस्थितिक विविधता, और पारिस्थितिक विविधता में याद रखना भारत में कहीं रेगिस्तान है तो कहीं पे वर्षावन है, चेरापूंजी में सबसे ज्यादा पानी गिरता है, थार के मरुस्थल में जो है पानी ही नहीं गिरता, ठीक है, कहीं पर मैदान है तो कहीं पर प-, प-, मतलब हिमालय है, कहीं पर <laughs> पानी पानी, वहां पे डेल्टा है, कहीं पर सुंदरवन का डेल्टा याद आ रहा है, ठीक है, कहीं पे मैंग्रोव है, कहीं पे कोरल रीफ, कहीं पे आर्द्र भूमि, कहीं पे वेटलैंड, कहीं पे अल्पाइन, सब भारत में ये सब है। ये सब पर्यावरणीय तौर पर विविधता है, ये पारिस्थितिक विविधता है, हाँ या ना। अब इन विविधताओं के बाद हम यहां पर मुख्य रूप से आ रहे हैं जातिगत विविधता, ठीक है। यस अखिलेश लाइफ, यस कर सकते हैं, लेकिन अब वो बाद में बताएंगे ना। Number of species on earth, global species diversity. अब हम ये जानेंगे कि पूरे दुनिया में कितनी वैरायटीज हैं, दुनिया में कितने प्रजाति हैं, उनका क्या-क्या रोल है, ये सब बातों के बारे में आज हम बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास एक संस्था आती है जिसका नाम होता है बेटा इंटरनेशनल, क्या नाम होता है? International Union for Conservation of Natural Resources. International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, ये है आईयूसीएन, फुल फॉर्म लिखा हुआ है, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. 2004 में इस संस्था ने क्या बताया?
2004 में इसके अनुसार बताई गई कि अब तक जंतुओं की जो संख्या है, पादपों की संख्या 1.5 मिलियन से कुछ अधिक है। इंपॉर्टेंट सवाल, बहुत बड़ा क्वेश्चन कि इस दुनिया में जंतु और पादपों की प्रजातियाँ कितनी हैं? 1.5 मिलियन। हमारे यूट्यूब चैनल के सब्सक्रिप्शन से थोड़ा सा ज्यादा 1.5 मिलियन प्रजातियाँ हैं इस दुनिया में, ठीक है। 1.5 मिलियन स्पीसीज इस दुनिया में है पादप और जंतुओं की। फंगस का हम पता नहीं लगा सकते, प्रोटिस्टा और बैक्टीरिया को हम नहीं जान सकते, तो हम मुख्य रूप से पादप और जंतुओं की बात करेंगे। इनके पास वेराइटीज है, 1.5 मिलियन वेराइटीज है इनके पास में। इसको बताया था एक साइंटिस्ट ने जिसका नाम था रॉबर्ट मे। रॉबर्ट मे, इनका नाम देख लो, ये स्मार्ट से साइंटिस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट काम है इनका। इन्होंने कहा कि एक्चुअली जो 1.5 मिलियन मिला है ना, ठीक है, यही बात याद रखना कि अगर 1.5 मिलियन जो मिला है ना, अधिक संतुलित और वैज्ञानिक शुद्ध रूप से आकलन किया जाएगा तो विश्व को लगभग 7 मिलियन तक मान सकते हैं। 70 लाख ये माना जा सकता है कि अगर हम इसे और अच्छे तरीके से जांचें, परखें, तो पता चलेगा कि हमारी जो वैरायटी असल में वो 7 मिलियन के आसपास में, ना कि 1.5। तो अभी तक जो ज्ञात है वो 1.5 है और असल में जितना होना चाहिए वो 7 मिलियन के आसपास है रॉबर्ट मे के अनुसार। अब इन दुनिया में जो वैरायटीज हैं, अब आइए जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा प्रजाति किसकी है। पौधों की है, जंतुओं की। जंतु में कौन, कीड़े मकोड़े ज्यादा हैं कि रेप्टाइला ज्यादा है कि मनुष्य ज्यादा है, कौन कितनी संख्या में है, हम इसके बारे में भी देखते हैं। रॉबर्ट मे ने क्या बताया था बेटा यहां पर, शालिनी मोडा, मोडानवल, जो भी नाम है आपका, सालू सॉरी, आप बताइए कि रॉबर्ट मे ने क्या बताया कि कहा भाई अभी तक पता है 1.5 मिलियन, पर असल में कितना है, 7 मिलियन के आसपास है बच्चा लोग, ठीक है। इनका बेंड लिखा है क्या आपने, क्या बोल रहे हैं, इनकम बेंड कहां लिखा है मैंने ये, अरे ना ना ना, इनकम बेंड नहीं है, इंटरनेशनल लिखने की कोशिश कर रहा था लेकिन नीचे लिखा हुआ था तो फिर मैंने नहीं लिखा, इंटरनेशनल, ठीक है, ये लिखा था मैंने, इनकम बेंड नहीं लिखा था। International Union for Natural Resources and Conservation of Natural Resources and ये टॉपिक हमने इसको बताया था, ये टॉपिक है, ठीक है। 7 मिलियन के आसपास ये होना चाहिए था। अब देखते हैं दुनिया में जंतु कितने हैं, पादप कितने वगैरह वगैरह। शुरुआत करते हैं सबसे पहला कॉन्सेप्ट कि सभी आकलित में लगभग 70% से अधिक तो जंतु हैं। तो इस दुनिया में 70% लोग जो है बेटा वो एनिमल्स हैं और केवल 30% पार्ट जो है वो उसको प्लांट को दिया गया है।
ठीक है, ये हम मान के चलते हैं कि 30% प्लांट है और 70% जो है इस दुनिया में एनिमल है। जबकि कवक, शैवाल, ब्रायोफाइटा, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म सब मिलाकर जो है लगभग लगभग हम मान के चलते हैं कि ये 22% के आसपास ये लोग हैं, 22% के पास ये लोग हैं और बाकी जो बचा हुआ वो 8% किसी और को दे दिया गया, 8% जो है वो अदर है। तो सवाल सीधा सा है कि 70% इस दुनिया में एनिमल है बच्चा लोग, और 22% जो है इस दुनिया में प्लांट है और 8% जो है वो अदर है, 22% से अधिक नहीं है। तो ये तीन पॉइंट समझ में आ गया कि 70% प्लांट, बीस पर बाईस परसेंट, सॉरी, 70% एनिमल, 22% प्लांट और तीसरा है 8% अदर। इसमें भी पता चलता है कि अगर मैं जंतुओं पे जाऊं, किस पे जाता हूं? जंतुओं पे। अगर मैं जंतुओं में देखूं तो जंतुओं में भी कीट सबसे अधिक पाई जाती है। जो इंसेक्ट्स होते हैं ना, इंसेक्ट, इंसेक्ट मतलब कीट, पूरे जंतुओं में सबसे ज्यादा मतलब 70% पार्ट जो है वो कीट आते हैं। और उम्मीद है आपको पता होगा कि ये आते हैं बेटा आर्थ्रोपोडा में। इलेवेंथ में आपको पढ़ाया गया कि दुनिया का सबसे बड़ा जो फाइलम है, जो संघ है, वो आर्थ्रोपोडा है। क्या ये आपको याद है? क्या आपको ये बात याद है कि दुनिया का सबसे बड़ा संघ आर्थ्रोपोडा है और उसी में कीड़े आते हैं? दुनिया के पाए जाने वाले जंतुओं का 70% पार्ट जो है वो आर्थ्रोपोडा होते हैं, कीट होते हैं। इस डायग्राम में देखो, इस डायग्राम में 70% पार्ट में आप कीट को देख रहे हैं, इंसेक्टा को देख रहे हैं। बाकी बचा हुआ जो पार्ट है, बाकी जो बचा हुआ पार्ट है क्या है बेटा यहां पर? इसका अर्थ है कि इस प्रत्येक ग्रह में 10 जंतुओं में से 7 जो है, टोटल 10 जंतु हैं, उनमें से 7 लोगों के पास में क्या है, 7 लोग हैं, इनमें से कीड़े हैं। टोटल अगर मान ले 70% का यही मतलब होता है ना कि 100 में से 70% जो है वो अगर कीड़े हैं तो 100 में से 7 जो है वो कीड़े हैं, 3 कोई और जीव जंतु यहां पर हो सकते हैं। इसका अगला कॉन्सेप्ट आता है कि संसार में इसके अलावा बाकी कौन है? कुछ कम मात्रा में मोलस्का होते हैं, दूसरा सबसे बड़ा फाइलम। फिर आते हैं क्रस्टेरिया, जो ऊपर में क्रस्टेशिया जो सतह में रहते हैं, और सबसे अंत में अन्य प्राणी समूह। यह पहला डायग्राम बहुत पूछा जाएगा कि 70% आकशेरुकी में 70% पार्ट जो है वो इंसेक्ट का होता है, कीड़ों का होता है, ये आर्थ्रोपोडा में आते हैं। फिर हम दूसरे पार्ट में आते हैं कशेरुक वाले में, जिन्हें अपन कहते हैं बेटा वर्टिब्रेट्स। वर्टिब्रेट्स मतलब जिनके पास ये रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, उनमें से कौन कौन आएगा? इनका 50% पार्ट जो है वो तो मछली है भाई, 25% पार्ट जो है स्तनधारी है, 25% पार्ट पक्षी है, आ, मतलब 10-10% के हिसाब से अपन इसको अगर बांट दे तो ठीक है। बाकी लोगों को अपन बांट सकते हैं कि सरीसृप बाकी बचा हुआ भाग है, उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी और उभयचर बटे हुए हैं।
अगली प्रक्रिया में हम जाएंगे। संसार में कवक जातियों की कुल संख्या बहुत ज्यादा है, कवकों की संख्या भी बहुत ज्यादा है, यह पॉइंट याद रखना। मछली हो गया, उभयचर हो गया, पक्षी हो गया, सरीसृप हो गया, उभयचर ये सबके सब जो होते हैं मैमल से अधिक है, इनका परसेंटेज आप देख सकते हैं यहां पर। फिर अपन प्लांट में पहुंचते हैं। जब अपन प्लांट में पहुंचते हैं तो प्लांट में यह देखा गया कि शुरुआत में प्लांट में ही फंगस को डाल दिया गया था, पता है आपको, शुरुआत में प्लांट से में ही फंगस को डाल दिया गया था। तो प्लांट में सबसे ज्यादा भाग यहां पर देखो कवक है और उसके बाद आवृतबीजी मतलब एंजियोस्पर्म है। बाकी सबकी संख्याओं को आप देखिए, मॉसेस मतलब ब्रायोफाइटा, फर्न मतलब टेरिडोफाइटा, शैवाल मतलब एल्गी और लाइकेन में कुछ संख्या में है। तो यहां पर तीसरा चीज यह दिखाई दिया कि कवकों की संख्या भी बहुत ज्यादा है और पौधों में सबसे ज्यादा एंजियोस्पर्म पाया जाता है। यह कॉन्सेप्ट हुआ, दिमाग में बैठा लो, यही कॉन्सेप्ट यहां पर पता चलेगा और इसी के हिसाब से सारी चीजें यहां पर चलती हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको बिल्कुल यह समझ में आ गया होगा कि यह कैसे सारा काम यहां पर हो रहा है। अगली प्रक्रियाओं में पहुंचते हैं, ठीक है, अब इसमें आते हैं यहां पर अगली प्रक्रियाएं क्या है यहां पर देखिए। अब बायोडायवर्सिटी इन इंडिया, हम इंडिया में जैव विविधता को झांक रहे हैं कि जैव विविधता कैसे कैसे है भारत में। हिमालय हो गया, कहीं गोवा है तो कहीं पे दार्जिलिंग है, कहीं पर, आ, कर्नाटका है, कहीं पे केरल है, सब अलग-अलग है। तो दुनिया में, भारत में बहुत विविधताएं हैं। आइए देखते हैं कि इस विविधताओं में क्या होता है। भारत में जो भूमि है वो पूरे विश्व का 2.4% है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। कितने परसेंट है? केवल 2.4% भाग ही हमारे पास में पृथ्वी है। लेकिन दुनिया में जितनी भी विविधताएं हैं उसका हम 8.1% भाग हमारे पास में है। ये डेटा भी याद रखना कि दुनिया में विविधताएं जो है वो एक बार फिर से ध्यान रखना, डॉक्टर फारूक फिर से देखना पड़ेगा बेटा एक बार कि आखिर कैसे इस दुनिया में प्रजातियों का क्या संख्या है। सारे प्लांट एक तरफ और कवक एक तरफ, यह पहला डेटा है जो एनसीईआरटी ने दे रखा है। दुनिया में सबसे ज्यादा जंतुओं में कीट पाए जाते हैं, कशेरुक में सबसे ज्यादा मछली पाई जाती है। ये तीन डेटा अपने दिमाग में बैठा लेना, इसी से नीट में क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसी में से नीट में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये इंपॉर्टेंट बात है। अगली प्रक्रिया में हम पहुंचते हैं तो दुनिया में जाति विविधता जो है बेटा वो है 8.1% भारत की, और मात्र जमीन हमको मिली है 2.4, मतलब अथाह विविधता है, बहुत विविधताएं हैं भाई, बहुत ज्यादा विविधता। कितना परसेंट? 8.1% और 2.4% जो है उनके पास में जमीन है। अब क्या होगा? फिर हमने देखा कि यही कारण है कि संसार के बारह, संसार में टोटल ना 12 महाविविध हॉटस्पॉट बनाए गए हैं, हॉटस्पॉट गर्म केंद्र बनाए गए हैं कि ये भाई सबसे ज्यादा डेवलप हैं। उनमें से 12 महाविविध देशों में भारत भी एक है।
दुनिया के जो 12 हॉटस्पॉट बनाए गए ना कि 12 क्षेत्र हैं भाई जो सबसे बड़ी विविधता वाले हैं, उनमें से भारत भी एक है कि हमारे पास विविधताओं की संख्या अथाह है, बहुत ज्यादा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद भारत में लगभग माना जाता है कि 45,000 के आसपास प्लांट है और इससे दो गुना मतलब 90,000 के आसपास जंतु है। ये पॉइंट याद रखने का है बेटा यहां पर, ठीक है, कि 45,000 के पास में कितना भाई, मुझे कमेंट सेक्शन में दिखना चाहिए। हॉटस्पॉट, यस, हॉटस्पॉट मतलब वो जगह जहां पर सबसे ज्यादा विविधता है, सबसे ज्यादा विविधता है। चंदन टंडन समझ रहे हैं? डॉक्टर शिवानी राज, देखिए यहां पर, देखिए बात को समझिए कि दुनिया में पैंतालीस हजार, भारत में 45,000 जो है प्रजातियां पादप की हैं और 90,000 जंतुओं की प्रजाति है अभी तक प्राप्त है हमें। हाँ, जिनमें से दो इंडिया में है, राजकुमार बताएंगे उसके बारे में। अब अगर रॉबर्ट मे के अनुसार जाते हैं कि रॉबर्ट मे ने कहा था कि अगर 1.5 मिलियन है तो 7 मिलियन बता दिया था कि असल में हमको पता तो 1.5 है लेकिन है ये 7 मिलियन। उसी तरह हमको पता 45,000 है पर असल में प्लांट की जो प्रजाति है वो यहां पर बहुत ज्यादा ही है। अब रॉबर्ट मे के अनुसार को अगर देखा जाए तो अभी तक जो हमको पता है वो केवल 22% ही पता चल पाया है। रॉबर्ट मे के अनुसार रॉबर्ट मे भाई साहब ने कहा कि हमें जो पता है ना वो सिर्फ पैंत-, अ, क्या बोलते हैं बीस बाईस परसेंट ही, असल में बहुत सारी और भी प्रजातियां हैं हम लोग ढूंढ नहीं पा रहे हैं। तो उन्होंने कहा देखो मैं बता रहा हूं कि कम से कम प्लांट जो है वो 1 लाख होंगे, कम से कम प्लांट जो है पादप 1 लाख होंगे और जंतु कम से कम 3 लाख के आसपास में होंगे। मेरा यह मानना है, जिनको अभी ढूंढना बाकी है। पहले पता चला कि 45,000 है और 90,000 जंतु हैं, लेकिन मे का कहना है भाई कि ये कम से कम 1 लाख होना चाहिए और ये कम से कम जो है 3 लाख के आसपास में होना चाहिए। अभी इनको खोजना बाकी है, अगर खोजेंगे तो यह पता चलेगा रॉबर्ट मे के अनुसार। ठीक है, भारत की अभी इतनी विविधताएं हैं रॉबर्ट मे के अनुसार। अब अगली कहानी, इनमें से बहुत सारे जीव जंतु जो छोटे हैं प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया, इनको तो हम गिन ही नहीं सकते, इनको किसी माध्यम में उगाया नहीं जा सकता लेबोरेटरीज में। पारंपरिक तौर पर सूक्ष्म जीवों की पहचानों के लिए उचित नहीं है, क्योंकि इनमें से बहुत सारी प्रजातियां जो हैं वो, अ, प्रयोगशाला में नहीं उगाई जा सकती, हमें उनका पता नहीं चलता। तो हम सूक्ष्म जीवों का पता भी नहीं लगा पा रहे। इतने बैक्टीरिया हैं, कोरोना है, टाइफाइड है, मलेरिया है, इन लोग का हम पता नहीं लगा पाते। हमें पता चल पाता है केवल जंतु का और पादप का। तो जंतु का भारत में प्रजाति 45,000 है, सॉरी पादप की, और जंतुओं की 90,000 के आसपास में है। यह आखिरी सत्य है।
यस, ये भी मेरा ही मानना है। मोहम्मद बिलाल, बात समझ में आ रही है? ये कॉन्सेप्ट यहां पर बन गया। अब दूसरा कॉन्सेप्ट आता है कि जो जैव विविधता है कि इसको कौन-कौन सी चीज निर्भर करती है, कौन-कौन सी चीज निर्भर करती है, कहां पर पृथ्वी का कौन सा हिस्सा है भारत में विविधता ज्यादा है। मान लेते हैं भारत में विविधता ज्यादा है, किसी और देश में कम क्यों है, बाकी और किसी देश में कम क्यों, अमेरिका में क्यों कम है, ऑस्ट्रेलिया में क्यों कम है, या मान लेते हैं ध्रुवों में क्यों कम है, अंटार्कटिक अटलांटिक में क्यों नहीं है। हम इस विषय को जानना चाहते हैं तो हमें यह पता चलता है कि इसे अपन कहते हैं pattern of biodiversity. Pattern of biodiversity का मतलब होता है कि दुनिया में कोई पैटर्न है क्या, पैटर्न ऑफ biodiversity. तो किसी साइंटिस्ट ने कहा कि यहां पर है बेटा सूरज, यहां पर है सूरज और यहां पर है मान लेते हैं पृथ्वी। अब पृथ्वी थोड़ा सा बड़ा बना दिया मैंने क्योंकि भाई पृथ्वी के ऊपर तो कॉन्सेप्ट करना, सूरज दूर है तो छोटा दिखाई देगा। यहां से जो सनलाइट जा रही है बच्चा लोग, ये जो सनलाइट जा रही है बीच में, कॉर्नर में और कॉर्नर में, इस हिसाब से हम पृथ्वी को तीन भागों में बांट सकते हैं। हम पृथ्वी को तीन भागों में बांट सकते हैं। एक तो मध्य भाग हो गया, ठीक है, एक तो मध्य भाग हो गया, एक ऊपर वाला भाग हो गया और एक नीचे वाला भाग हो गया। आपको होप सो पता होगा कि इस दुनिया में तीन प्रकार की रेखाएं इनको बांटती हैं। एक तो सबसे पहला पृथ्वी के बीचों बीच की जो रेखा है उसे भूमध्य रेखा कहते हैं। फिर उसके बाद उसके ऊपर की रेखा मध्य रेखा, भूमध्य रेखा कहते हैं, जो पृथ्वी को दो भागों में बांटती है। और उसके ऊपर में होती है कर्क रेखा। क्या ये आपको पता है? हाँ या ना, जल्दी बताओ, भूगोल में पढ़े होगे, मुझे ज्यादा नहीं पता लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इस दुनिया में तीन प्रकार की रेखा है। एक भूमध्य रेखा जो बीचों बीच में है, और उसके बाद एक कर्क रेखा और नीचे भी कर्क रेखा है। दुनिया में यह माना जाता है, दुनिया में यह माना जाता है कि भूमध्य रेखा के आसपास का जो क्षेत्र होता है कर्क रेखा तक में, यहां पर अधिक विविधता होती है। यह अधिक विविधता वाला क्षेत्र है, ठीक है। मध्य में सबसे अधिक विविधता, और जैसे जैसे हम इनसे ध्रुवों की ओर जाते जाते हैं ना, ऊपर की तरफ या नीचे ध्रुवों की तरफ, साउथ पोल या नॉर्थ पोल, तो ये ऊपर वाला पार्ट हो गया मान लेते हैं नॉर्थ पोल, और नीचे वाला पार्ट हो गया साउथ पोल। तो जैसे जैसे हम मध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ जाते रहते हैं, विविधता कम होने लग जाती है, विविधता कम होने लग जाती है। क्यों ऐसा भाई? क्योंकि सूरज का प्रकाश थोड़ा सा कम पड़ने लग जाता है, और जैसे ही सूरज का प्रकाश कम होने लग जाता है वैसे वैसे विविधताएं कम होने लग जाती हैं। यह कॉन्सेप्ट है। क्या यह बात समझ में आई? क्या यह बात आपको समझ में आई? यस और नो, जल्दी जल्दी बोलिए यहां पर, यस, आर और आर बताइए। क्या यह बात समझ में आती है कि जैसे बीच का कॉन्सेप्ट है उसमें सूरज का प्रकाश ज्यादा पड़ता है तो यहां पर विविधता बहुत ज्यादा है। जैसे जैसे ये ऊपर की तरफ में जाता गया विविधता क्या होती गई, कम होती गई।
बात समझ में आ रही है कि ऊपर जाने पर, ध्रुवों की तरफ जाने पर विविधता कम होगी और मध्य में विविधता अधिक है। यह कॉन्सेप्ट है पैटर्न ऑफ Biodiversity का। तो जितने भी देश हैं जो बीच की तरफ में हैं उनकी विविधता अधिक रहेगी। जैसे भारत का बीच वाला क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र, अमेज़न फॉरेस्ट, अमेज़न फॉरेस्ट सुने ना, पृथ्वी दुनिया का फेफड़ा है बोलते हैं उसको, वो जो है वो बीच में रहे तो उसमें विविधता ज्यादा है। फिर आप आ गए यहां पर ग्रीनलैंड में आ गए, आप जो है ध्रुवों की तरफ में चले गए, वहां पर कहां जीव जंतु दिखाई देते हैं, क्योंकि वहां पर विविधता नहीं है। तो अब कॉन्सेप्ट आता है कि हमने इस दुनिया के अक्षांश लैटिट्यूड ग्रेडियंट्स के हिसाब से बांट दिया है कि जंतु और पौधों को भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर जाति विविधता घटती जाती है। Is a very important point. ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी की भूमध्य रेखा है, इक्वेटर भूमध्य रेखा, जिसे अगर हम कंपास में नापें तो जीरो डिग्री सेल्सियस, जीरो डिग्री में है ये। इससे ऊपर की तरफ में जाएंगे तो 23.5 नॉर्थ में एक कर्क रेखा है और वैसे ही 23.5 साउथ में भी एक कर्क रेखा है। ठीक है, कर्क रेखा, ऊपर वाली को कर्क रेखा कहते हैं, नीचे वाले को शायद कुछ ऐसी कुछ कहते हैं, जो भी कहते होंगे देख लेना यार उसमें, है ना, क्या कहते हैं नीचे वाली रेखा को, सबसे ज्यादा विविधता है, है ना, बताओ तो नीचे वाली रेखा को क्या कहते हैं, मेरे हिसाब से तो कर्क ही कहते हैं, भूल गया, बहुत दिन बाद पढ़ रहा हूं तो ठीक है। अब इसके ऊपर जो है वही रेखा है, भूमध्य रेखा से ऊपर की तरफ जाएंगे और जैसे ही ऊपर की तरफ में जाएंगे तो 66.5 नॉर्थ में जो होता है वो अब हम वहां पर ध्रुव में पहुंच गए, और वैसे ही 66.5 नॉर्थ में हम साउथ पोल पे पहुंच गए। ये हो गया अंटार्कटिक और वो हो गया आर्कटिक। ऊपर की तरफ में हम पहुंच गए तो पहुंच गए बेटा आर्कटिक में, और नीचे की तरफ में पहुंच गए तो हम पहुंच गए अट अंटार्कटिक में, अंटार्कटिक में। तो नीचे की तरफ में साउथ पोल में है अंटार्कटिक और नॉर्थ पोल में है आर्कटिक। क्या याद हुआ? क्या याद हुआ? हाँ या ना बोलो भाई, फटाफट बोलिए। मकर रेखा, हाँ हाँ हाँ, मकर रेखा कहते हैं, अभी याद आया। ऊपर वाले को कर्क और नीचे वाली को मकर रेखा कहते हैं और बीच वाली को भूमध्य रेखा। बस बस बस, इंग्लिश में याद रहता है कैप्रिकॉन और कैंसर, कैंकर जिसे अपन कैंसर कहते हैं, बट अब कोई बात नहीं, ठीक है। तो मकर रेखा, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा, बाकी जो लिखा है डायग्राम में याद रखिएगा। तो बीच की तरफ में बेटा वहां पर सबसे ज्यादा विविधता है, ऊपर और नीचे जाने पर विविधताएं जो है वो कम होने लग जाती हैं, केवल कुछ अपवादों को छोड़कर। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र जो 23.5 नॉर्थ में या 23.5 साउथ के बीच में है, यहां पर अधिक जातियां पाई जाती हैं।
याद रखिएगा, ऊपर में अगर यहाँ पर मैं कर्क रेखा और यहाँ पर जो है ये बना दिया हूँ मकर रेखा मान लेते हैं, फिर से यहाँ पर लिख देते हैं मकर रेखा। तो आपको पता है कर्क रेखा जो है 23.5 नॉर्थ में भी है और 23.5 साउथ में अगर देखा जाए ना तो यहाँ पर मकर रेखा है। इन दोनों के बीच का जो समय होता है यहाँ पर अधिक विविधता पाई जाएगी और इसके ऊपर जो भाग है, इसके ऊपर जो भाग है, अब हम पहुँच गए हैं 66.5 नॉर्थ में और अब हम पहुँच गए हैं 66.5 साउथ में। यहाँ पर विविधताएँ सबसे कम होगी, यहाँ पर विविधताएँ सबसे कम होंगी। ये बात ध्यान पे रखिएगा कि यहाँ पर ऊपर से बीच से ऊपर जाने पर विविधताएँ कम हो जाती हैं। भूमध्य रेखा और कर्क रेखा के बीच में, मकर रेखा के बीच में विविधताएँ सबसे ज्यादा हैं और उसके ऊपर जाने पर विविधताएँ कम होने लग जाती हैं। आइए इसका एग्जाम्पल देखते हैं। भूमध्य रेखा के पास में एक जगह है जिसका नाम है कोलंबिया। कोलंबिया में 1400 पक्षी हैं। न्यूयॉर्क में 41 डिग्री पर है, थोड़ा सा और ऊपर पहुँच गए तो वहाँ पर 105 पक्षी हैं। कोलंबिया भूमध्य रेखा में है, ये 41 डिग्री नॉर्थ में है। 41 डिग्री नॉर्थ मतलब कुछ ज्यादा ही नॉर्थ हो गया, तो वो वहाँ पर 105 पक्षी हैं। उसके ऊपर ग्रीनलैंड में पहुँच गए तो वहाँ पर 61 डिग्री, अ, नॉर्थ है, तो वहाँ पर केवल 56 पक्षी की प्रजाति है, केवल 56। तो आप ये देख रहे हैं कि बीचों बीच में यहाँ पर जो है वो 1400 प्रजातियाँ हैं, उसके ऊपर में लगभग 41 डिग्री नॉर्थ में जो है यहाँ पर 104 हैं और उसके ऊपर 71 डिग्री नॉर्थ के आसपास में जाएँगे, सॉरी 105 हैं और वहाँ पर जाएँगे तो 56 वैरायटी। तो कहाँ 1400, फिर 105, फिर 56, वैरायटी कम हो रही है कि नहीं हो रही है? वैरायटी कम हो रही कि नहीं हो रही है भाई? यस नितिन तिवारी, इलेवेंथ की वीडियो अपलोड हो गई, चैप्टर नंबर 10 और 11 खूब शेयर करो, सबको बता दो कि चैप्टर 11 जिसको, सॉरी मतलब इलेवेंथ की जो बाकी चैप्टर की वीडियोस हैं वो मैं लाइव नहीं ले पा रहा हूँ किसी कारणवश, तो मैंने रिकॉर्ड कर करके आपको भेज दिया है, बस आप उसे देखते रहिए और आपको एंजॉयमेंट आएगा। बढ़िया से कॉम्पैक्ट स्टडी है, कोई बातचीत नहीं हुई है, अच्छी सी वीडियो है, आप उसे जाकर देखिए, आपको बहुत मजा आएगा। ठीक है, इलेवेंथ का क्लास करवा दीजिए। यस पांडे जी, आप देखिएगा वहाँ पर इलेवेंथ की वीडियो अपलोडेड हो रही है, ट्वेल्थ के लिए हम लोग लाइव ले रहे हैं, इलेवेंथ की वीडियो अपलोडेड हो रही है, एकदम मस्त मस्त वीडियो बनाकर भेजी है मैंने, एकदम पढ़ाई सीरियसली, आप जाकर देखो उसे। ठीक है, तो ये इस तरीके से कार्यक्रम चलता है बेटा यहाँ पर, और इस बात को याद रखिएगा। चलिए भाई अगले विषय में पहुँचते हैं। भारत में अधिकतर भूभाग जो है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में है, जिसमें 1200 से अधिक पक्षियों की प्रजातियाँ हैं। तो भारत का अधिकांश भाग जो है उष्णकटिबंधीय में भूमध्य रेखा से ऊपर की तरफ में है, ज्यादा भाग ऊपर नीचे है। तो भारत में 1400 पक्षियों की वैरायटी है। कितनी वैरायटीज हैं? 1400 पक्षियों की वैरायटी है।
कोर्स ले सकते हैं क्या? बिल्कुल ले सकते हैं रानू चौधरी, रेनू चौधरी, बिल्कुल लीजिए आप लोग यहां पर, ठीक है। समझ में आ रही मेरी बात यहां पर? ये क्लास जो है यहां पर समझ में आ जाएगी। यस, चलिए अगले विषय पे पहुंचते हैं। इक्वाडोर एक जगह का नाम है, जानते होंगे आप लोग या तो सुने हो, थोड़ा सा घूमने फिरने वाली जगह में इक्वाडोर बहुत फेमस है। इक्वाडोर में जो है संवहनी पादपों की जातियां यूएसए के मध्य पश्चिम से स्थित शीतोष्ण क्षेत्र से 10 गुना अधिक है। तो यूएसए जो है थोड़ा सा मतलब जो मतलब क्या कहना चाहिए, पोल, पोल की तरफ है, ध्रुवों की तरफ में है, तो उसकी तुलना में इक्वाडोर की वेराइटीज जो है वहां पर 10 गुना अधिक है। संवहनी पादपों की वेराइटीज 10 गुना जो है वो अधिक है। और इसलिए ये पॉइंट याद रखना कि इसलिए हमें एक बात समझ में आ गई कि भाई ऊपर की तरफ जाने पर वेराइटी कम और बीच में वेराइटी ज्यादा है। क्या कहते हो, समझ में आया? अब अगला क्लास जो है एक पॉइंट और ये भी देख लो भाई, यहां पर अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है अमेजन के बारे में। अमेजन फॉरेस्ट, अमेजन फॉरेस्ट में अब आते हैं भाई कि ये दुनिया की सबसे ज्यादा रिच Biodiversity है। दक्षिण अमेरिका का अमेजन उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों का वन है और जैव विविधता पर सबसे ज्यादा अधिक विविधताएं हैं। आइए इनकी विविधताओं का दर्शन करते हैं। आइए इनकी विविधताओं का, इनमें 40,000 प्रकार के प्लांट हैं, तीस हजार प्रकार, तीन हजार प्रकार की फिशेस हैं, 1300 प्रकार की बर्ड्स हैं, 427 प्रजाति मैमल्स हैं, 427 एम्फीबियंस हैं, 378 रेप्टाइला हैं और 1,25,000 के आसपास में इनवर्टिब्रेट्स हैं। इतनी ज्यादा वेराइटीज देखिए, ये सांप इतने बड़े बड़े हैं ना, कोंडा वगैरह वगैरह सब अमेजन में ही दिखने का दावा किया जाता है, मैक्सिमम अमेजन में ही जाता है। आइए देखते हैं यहां पर क्या इंपॉर्टेंट है। 40,000 प्रजातियां जो है पौधों की है, 3,000 फिशेस, 1300 बर्ड, 427 मैमल, 427 एम्फीबियन, 378 रेप्टाइला, 1,25,000 के आसपास जो है वो इनवर्टिब्रेट्स हैं। इतनी ज्यादा वेराइटीज हैं कि आप कुछ सोच नहीं सकते। ये इतनी ज्यादा वेराइटीज के जो प्लांट हैं जो इनके पास में प्रेजेंट हैं, ये और जीव जंतु जो है इनको विविधताएं प्रदान करते हैं। अगला कॉन्सेप्ट, इसके बाद एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम था हैम्बोल्ट। हैम्बोल्ट साहब ने क्या कहा कि क्या दुनिया की जो प्रजातियां हैं उनका किसी क्षेत्र से इससे कोई संबंध है क्या? इसके लिए बात आती है जाति क्षेत्र संबंध। इसे हम कहते हैं बेटा स्पीसीज एरिया रिलेशन। मेरी बात समझ में आ रहा है? स्पीसीज एरिया रिलेशन कहा जाता है इस चीज को। तो जॉन एम, मतलब जिनका नाम था, महान वैज्ञानिक थे अलेक्जेंडर वॉन हेम्बोल्ट ने कहा कि अमेरिका के जंगों में, जंगलों में गहन अन्वेषण के बाद बताया कि कुछ सीमा तक किसी क्षेत्र की जाति समृद्धि क्षेत्र की सीमा बढ़ने पर बढ़ती है। इन्होंने कहा कि यदि मैं किसी क्षेत्र की सीमा को बढ़ा दूं तो वहां की प्रजातियां भी बढ़ती हैं, लेकिन कुछ हद तक, हमेशा नहीं। इसके लिए इन्होंने ग्राफ यूज किया और कहा कि यह स्पीसीज की रिचनेस है, इसे अपन कहते हैं जाति विविधता, ये यहां पर डाला इन्होंने जाति विविधता और यहां पर डाल दिया एरिया, और इन्होंने कहा कि जैसे ही मैं एरिया को बढ़ाता जाता हूं तो स्पीसीज रिचनेस बहुत हद तक बढ़ती है, लेकिन फिर धीरे-धीरे उसकी संख्या क्या होने लग जाती है, एक स्थायी हो जाती है। इस बात को प्रदर्शित करने के लिए उन्होंने एस का सहारा लिया। एस का मतलब होता है स्पीसीज रिचनेस, ये बढ़ता है यदि आप जो है एरिया का, इस एरिया के घात में जेड, एरिया का मतलब होता है, ए का मतलब हो गया एरिया, बढ़ाते हैं तो डायरेक्टली मतलब स्पीसीज बढ़ेगा एरिया बढ़ाने पर, यह कॉन्सेप्ट है यहां पर, ठीक है। अब जब स्पीसीज का डायरेक्टली प्रोपोर्शन हटाया गया तो एस को हटाकर क्या करते हैं, इज इक्वल्स टू सी और ए का घात में जो है वो जेड कर देते हैं। सी का मतलब क्या होता है, ये यहां पर गुणांक है। सी क्या है बेटा यहां पर, सी यहां पर है गुणांक, ये गुणांक की वजह से ऐसा होता है और गुणांक ही हमें यहां पर डालना चाहिए। S is equals to C A का घात में जेड। अब इस बात को समझते हैं कि क्या क्या है। जाति और समृद्धि और वर्गों की व्यापक किस्में जो है क्षेत्रों के बीच संबंध आयताकार अतिपरवलयाकार जो है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनता है। ये एक इंपॉर्टेंट डेटा है, कई बार एनसीईआरटी में पूछा जाएगा कि अगर इनके बीच में ग्राफ बनाया तो कैसा बना, हाइपरबोला ग्राफ बनेगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, मतलब शुरू में बढ़ेगा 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 बढ़ेगा, फिर जो है वो कम हो जाएगा। ग्राफ बढ़ते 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 ऊपर जाएगा और ग्राफ बाद में कम हो जाएगा। यह कॉन्सेप्ट हाइपरबोला बनेगा। इसमें कौन किसको प्रदर्शित कर रहा है, यदि आप इसमें लॉग लगा दें तो ये ग्राफ सीधा हो जाएगा, लेकिन लॉग लगाने से क्या होगा, लॉग में लगाएंगे तो लॉग एस हो जाएगा यहां पर इज इक्वल्स टू सी है तो यहां पर हो जाएगा लॉग सी, घात में जेड है तो अगर आपने थोड़ा बहुत भी मैथमेटिक्स पढ़ा होगा तो आपको पता है कि घात का सामने आ जाता है जेड लॉग ए, ये फॉर्मूला बन जाएगा, रट्टा मारने की आवश्यकता नहीं है, बहुत ही आसान पॉइंट है ये, और नहीं समझ में आएगा तो बस इतना तो याद ही करना है, मैथमेटिक्स कौन सा पढ़ना है इसमें। तो हमारे सामने लॉग एस है, लॉग सी है, जेड लॉग ए है। एस क्या है, जाति समृद्धि, स्पीसीज रिचनेस। सी ए क्या है, क्षेत्र एरिया। जेड क्या है, उसकी ढाल, रेखीय ढाल है। और क्या बोल सकते हैं, सी क्या है, अंतःखंड, इंटरसेप्ट जो होता है उनके बीच में सी जो है वो कॉन्सेप्ट लग जाता है। इस तरीके से यह कॉन्सेप्ट बनता है कि हां इनके बीच का जो ग्राफ है वो इस तरीके से बढ़ता जाता है और जेड का मान डिसाइड करेगा कि कितनी ज्यादा स्पीसीज रिचनेस है। थोड़ा सा समान भी है थिंक ग्रेड, क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, थोड़ा सा एस समान भी, हाँ एस समान भी है, भी है आई थिंक ग्राफ, हाँ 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 वही ग्राफ जो होता है वैसा ही बनता है वहां पर, ठीक है।
बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो ये लॉग, लॉग कहां, अरे यार कहां से लॉग का कोई कॉन्सेप्ट है नहीं। कई बार जो है ना छोटी छोटी चीजों को समझने के लिए लॉग वगैरह लगा देते हैं, यही तो मैथमेटिक्स समझ में नहीं आती। लेकिन फिर भी ये याद रखना कि कभी-कभी जो है ना बायोलॉजी को मैथमेटिक्स की नजर से देखते हैं। अब इतना बड़ा डेटा कैसे निकालेंगे, तो क्या किया जाता है पता है आपको? क्या लगता है कि पूरा निकालेंगे ऐसा बैठ के कि इतने अमेजन में इतनी ज्यादा रिचनेस है, इस एरिया बढ़ाएंगे तो ऐसा बढ़ेंगे। एक काम करो, एक किलोमीटर या मान लो 500 मीटर के अंदर लगा के अच्छा इंटू फोर डायरेक्टली लगा दिए उसमें से कि भाई बाकी इतना होता है, इतना हो जाता है, इससे ज्यादा नहीं होता, ऐसा करके। बात समझ में आई? ये होता है रिलेशन। इस तरीके से z के मान पर निर्भर करना है क्या? हाँ, z मान, आरजू त्रिपाठी अभी फोकस करना, नीट में यही पूछा जाएगा। ये सब कॉन्सेप्ट एकदम सिंपल, बस पहला इतना याद रखना कि जाति समृद्धि का जो रिलेशन है वो हाइपरबोला बनता है ग्राफ, याद हो जाएगा। ग्राफ जो है वो हाइपरबोला बनता है, ठीक है। अब हाइपरबोला के बाद दूसरा ये होता है z का मान, z हो गई ढलान। अब ढलान पे डिपेंड करेगा कि ढलान कैसा कैसा हो सकता है। तो z का मान कहां कहां के लिए कैसा है, बस इतना बस ध्यान रख लीजिएगा, बस दो मिनट पार्ट बोल रहा हूं मैं। 0.1 से 0.2 तक का अगर डेटा होता है तो ये स्मॉल एरिया के लिए है, इसे रिग्रेशन लाइन की ढलान आश्चर्यजनक रूप से एक जैसी होगी। इसका मतलब है ये ग्राफ धीरे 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 जो ढलान आएगी ना नीचे की तरफ में एक जैसी, मतलब धीरे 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 ऐसा ऐसा कम हो जाएगा, ये ढलान है। दूसरा कॉन्सेप्ट है, अगर कोई बहुत बड़ा समूह है तो z का मान कितना होगा, 0.6 से 1.2 के आसपास। अगर कोई स्मॉल एरिया में है, बस इतना याद रखना बेटा, यही नीट में कई बार पूछा जाएगा कि अगर कोई छोटा एरिया है, स्मॉल एरिया है, तो परास 0.1 से 0.2 के आसपास में होगा, धीरे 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 आबादी बढ़ेगी। बड़ा अगर समूह है तो वहां पर z का मान जो होता है 0.6 से 1.2 होगा, इसकी ढलान धीरे धीरे है, इसकी बहुत तीव्र तिरछी ढलान जो है इसकी रहेगी, तिरछी खड़ी ढलान रहेगी। ये दो बात याद रहेगा, तिरछी खड़ी ढलान जो है वो 0.6 से 1.2 परास के बीच की होगी और ये बड़े एरिया के लिए है, बड़े समूह के लिए है। 0.1 से 0.2 का जो ढलान है वो धीरे धीरे ढलान आएगा और वो स्मॉल एरिया के लिए है, याद हो जाएगा। बोलो फटाफट। अगर जैसे महाद्वीप में उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में देखा जाए जहां पर बहुत विविधता है, जैसे फलाहारी पक्षी स्तनधारियों की अगर रेखा देखी जाए तो इसकी पॉइंट आती है 1.1, 1.15 के आसपास। इनकी आबादी और तेजी से बढ़ती है, स्तनधारी लोग बहुत तेजी से बढ़ते हैं ना, जितना एरिया बढ़ाते जाओ उतना ज्यादा बढ़ते जाएंगे, तो बड़े एरिया के लिए जो है 1.15।
जो बड़ा समूह है उसके लिए 0.6 से 1.2 के आसपास, जो छोटा एरिया है उसके लिए परास 0.1 से 0.2 के लिए होगा। अगर 0.1 0.2 लिखा हुआ है तो वो ढलान धीरे धीरे आ रही है, और अगर ढलान जो है मतलब खड़ी तिरछी ढलान दिख रही है, मतलब बड़ा समूह के लिए अगर है तो 0.6 से 1.2। ये डेटा बेटा नीट के लिए बहुत जरूरी है, एक बार बस पढ़ लेना, बाकी कोई दिक्कत की बात है ही नहीं। फिर दूसरा एक कॉन्सेप्ट यहां पर नजर आता है, ध्यान रखिएगा, स्मॉल एरिया। यस, मैं स्मॉल एरिया जो बाजू में लिख देना अर्जुन त्रिपाठी, यही नीट में पूछा जा सकता है अगर पूछने का मन हुआ तो। करवाएंगे पीआर फिटनेस भाई, सब क्वेश्चन क्वेश्चन करवा देंगे, काहे टेंशन लेते हो। याद हुआ कि नहीं हुआ हमारी बातों को बताओ पहले, याद हुआ ना? बस रिलैक्स बॉयज, इतना याद हुआ ना, बहुत बढ़िया। अब आगे आते हैं थोड़ा सा। इसके बाद एक साइंटिस्ट आए जिन्होंने कहा डेविड टिलमैन। साइंटिस्ट लगा नाम याद रख लेना बेटा, नहीं तो तुम्हारा नाम भूल जाओगे अपना अपना। इन्होंने कहा कि जिस जगह पर ज्यादा आबादी पाई जाती है, जिन भूखंडों पर अधिक जातियां पाई जाती हैं, बहुत प्रकार की जातियां, बहुत जातियां, अधिक अधिक जातियां हैं, साल दर साल बहुत अधिक जातियां होने की वजह से साल दर साल क्या होता है, कुल जैव भार में कम विभिन्नता दर्शाती है। अगर बहुत ज्यादा विविधता है तो उन लोगों के जैव भार में, बायोमास में बहुत अंतर नहीं होता, जितने पैदा होते हैं फिर बन जाते हैं, फिर बढ़िया मेंटेन रखते हैं अपने आप को। बड़ा परिवार है, दिख नहीं पाता कि कब ये अमीर हुए, कब गरीब हुए, कब बढ़ा कब घटा, बराबर मेंटेन रखते हैं अपने आप को। उन्होंने अपने प्रयोगों में बनाया कि विविधता से वृद्धि से उत्पादकता बढ़ती है, कि अगर विविधता बढ़ेगी तो उत्पादकता में भी वृद्धि होगी। अगर विविधता होगी, बहुत ज्यादा biodiversity अगर कहीं ज्यादा है तो उसमें उत्पादकता मतलब मटेरियल भी ज्यादा बनेंगे, पेड़ पौधे भी ज्यादा लगेंगे, जीव जंतु भी ज्यादा रहेंगे। अब देखो यहां पर जैसे अमेजन फॉरेस्ट में विविधता ज्यादा है तो जीव जंतु भी ज्यादा है, उत्पादकता भी ज्यादा है, ऑक्सीजन भी ज्यादा निकलता है। बहुत सा चीज होता है कि नहीं होता? ठीक है, अरे बहुत बढ़िया वैज्ञानिक है भाई डेविड टिलमैन, बहुत ही बढ़िया ये। अपने प्रयोगों में बताया कि विविधता से वृद्धि में उत्पादकता बढ़ती है। ये डेटा नीट में पूछा जा सकता है, यहां पे याद रखना है कि विविधता में वृद्धि से उत्पादकता बढ़ती है भाई, उत्पादकता बढ़ती जाएगी, विविधता बढ़ेगी, उत्पादकता बढ़ती जाएगी। अगला कॉन्सेप्ट, अधिक जातियां जहां पर रहेंगी वहां पर जैव भार कम विभिन्नता दर्शाते हैं, यह भी दूसरी लाइन है, यह भी पूछा जा सकता है। अगला पॉइंट, समृद्ध जैव विविधता अच्छे परितंत्र के लिए आवश्यक नहीं बल्कि इस ग्रह पर मानव जीवन के लिए भी बहुत आवश्यक है कि इस दुनिया की biodiversity बनी रहे, समृद्ध रहे और उनकी वजह से ही हम जिंदा रहेंगे। ऑक्सीजन के लिए, पदार्थों के लिए, मटेरियल्स के लिए और बहुत सारी चीजों के लिए हम इस दुनिया में उनके हिसाब से जितना जिंदा रहेंगे। समझ में आया आशिका वर्मा? उम्मीद है आपको यह बात समझ में आई होगी। सुपेर नंबर, अब ध्यान दीजिए, इसके बाद एक साइंटिस्ट आए, उन्होंने कहा रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस।
उन्होंने कहा जैव विविधता बहुत जरूरी है मनुष्यों के लिए, इस दुनिया का जिंदा रहना बहुत जरूरी है। पर शुरू की खतरे की घंटी रिवेट पॉपेट हाइपोथेसिस, राइवेट पॉपेट हाइपोथेसिस इसे कहते हैं। ये साइंटिस्ट का नाम था, स्टैनफोर्ड के एक साइंटिस्ट थे पॉल एनहरिक ने कहा कि जैसे अगर आप विमान पे बैठे हैं, पॉल एनहरिक का एक कॉन्सेप्ट था राइवेट पॉपेट, मैं बताता हूं what is राइवेट पॉपेट। आप एक कॉन्सेप्ट कहानी को याद रखो, अगर आप विमान पे बैठे हो, एरोप्लेन में कभी बैठे होगे, कभी कभार एक आध वहां से नट बोल्ट उखाड़ के ले आओ बाहर, कोई दिक्कत नहीं होता। थोड़ा सा और कहीं का चुरा चुरा के नट बोल्ट भसका लेकर आओ, टाप के ला लिए बाहर, तो भी दिक्कत नहीं होती। लेकिन धीरे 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 अगर आप उसके नट बोल्ट को भसकाते ही जा रहे हो, चुराते ही जा रहे हो, तो धीरे धीरे जो विमान है वो आश्चर्यजनक रूप से बहुत कमजोर हो जाएगा और एक दिन नष्ट हो जाएगा। और खासकर उसके पंखे का अगर नट बोल्ट निकाल लिए तो और दिक्कत हो जाएगी। कैसी लगी मेरी कहानी? कैसी लगी मेरी कहानी जल्दी बताओ कि एक विमान है, उस विमान के छोटे छोटे नट बोल्ट को अगर छोटे छोटे पुर्जों को अगर आप निकालते जाओ तो थोड़ा सा विमान ज्यादा कमजोर क्या होगा, एक बार में कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर मान लो वहां से पूरा धीरे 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 तुम्हारी लत पड़ गई कि मैं विमान जाऊंगा और वहां से एक नट बोल्ट निकाल कर लेकर जाओ, नट बोल्ट समझते हो ना, कीला पंचर पंचर जो रहता है, निकाल लिया उसको, तो धीरे धीरे विमान कमजोर हो गया। अब आप कहेंगे आप क्या बता रहे हो? सवाल यही है इस दुनिया का कि इस दुनिया में अगर आप कभी एक आध प्रजाति नष्ट हो जाए कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं, लेकिन धीरे धीरे अगर जातियां विलुप्त होती गई होती गई होती गई होती गई तो वो जो है हमारी जो पारिस्थितिक तंत्र है उसमें इंबैलेंस आएगा। तो राइवेट मतलब होता है जाति, जैसे वो कील एक राइवेट है वैसे ही जातियां भी एक राइवेट है। और ये राइवेट जो है और पॉपेट है एक प्रकार का प्लेन। इस प्लेन में, इस पारिस्थितिक तंत्र में जो प्रजातियां हैं उन्होंने उसको बैलेंस करके रखा हुआ है। और यदि आप धीरे धीरे कील को निकालते जाओगे ना, एक एक प्रजाति को गायब करते जाओगे, तो एक समय पे आश्चर्यजनक रूप से पूरा जो आपका विमान है वो कमजोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कमजोर हो जाएगा। समझ में आई हमारी बात? क्या कहा हमने? सुनो अब इनकी कहानी। पॉल हेनरिक ने कहा, इन्होंने रिवेट पॉपर परिकल्पना दी। अब रिवेट पॉपर क्या थोड़ा सा लगेगा, अरे बाप रे क्या बहुत ही कठिन होगा, बहुत ही आसान है। उन्होंने कहा एक वायु तंत्र में हजारों रिवेट, रिवेट का मतलब जातियां, रिवेट मतलब जातियां, सभी भागों को जोड़ा जाता है। वायुयान हो गया परितंत्र और जातियां हो गई रिवेट, इनसे जोड़ के एक विमान बना हुआ है। यदि वायुयान का हर यात्री अपने साथ एक रिवेट मतलब एक कील को, एक जाति को वहां से निकालता जाए, ले जाने लगे, तो जाति विलुप्त होती गई एक एक करके। तब आरंभ में जहाज को कोई सुरक्षा खास प्रभावित नहीं होगी, लेकिन अधिक तौर पर अगर लगातार हटाते जाएं तो कुछ जब दिन के बाद जहाज खतरनाक स्थिति में रूप में कमजोर हो जाएगा, और यह कमजोर हो गया तो समस्या हो जाएगी। कोई तुमसे एक रुपए ले ले कोई दिक्कत नहीं, दो रुपए ले ले कोई दिक्कत नहीं, सौ रुपए ले ले कोई दिक्कत नहीं, पूरा पूरा खजाना अगर उठा के चल दिया दिक्कत हो जाएगी नहीं। समझ में आ रही मेरी बात? ऐसे ही कुछ है, साइकिल का एक स्पोक टूटता है कोई फर्क नहीं पड़ता, दो टूटा तो भी खास फर्क नहीं पड़ा, लेकिन पूरे पूरे टूट गए कैसे चलोगे? समझे मेरी बात को? यही है राइवेट पॉपेट हाइपोथेसिस, इसे पॉल एनरिच ने दिया था। बहुत गजब के साइंटिस्ट थे। विमान को उन्होंने कहा था कि हर विमान परितंत्र की तरह काम करता है, और इसमें भी सबसे ज्यादा कुछ खास प्रजातियाँ होती हैं। वो प्रजातियों कहा जाता है जो पंखों में बैठी हुई प्रजातियाँ हैं ना, पंखों के कील को बिल्कुल मत निकालना। मेरी बात समझ आ रही? जो पंख के कील बिल्कुल मत निकाला, पंख के कील निकालिए, मतलब कुछ विशेष प्रकार की प्रजातियाँ हैं, अगर उनको निकाल दिया तब तो समस्या है। तो जहाज के पंख अगर रिवेट हटाना हवाई सुरक्षा की दृष्टि से सबसे अंदर की सीटों खिड़कियों की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि उनका रहना बहुत जरूरी है, पंखों को नुकसान नहीं करना है। सिरा के सब पैसा, हाँ बिल्कुल पूरा पैसा सिरा जाएगा अर्जुन त्रिपाठी, बिल्कुल बिल्कुल पूरा सिरा जाएगा पैसा। बात समझ में आ रही है? तो इसी तरह से जो है यहाँ पंख, जहाज के पंख के रिवेट को परितंत्र के मुख्य जातियों से तुलना की गई है। यही है रिवेट पॉपेट हाइपोथेसिस। मुझे उम्मीद है आज की क्लास आपको बहुत समझ में आई होगी। व्यूज तो कम थे लेकिन कोई बात नहीं, टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, आप शेयर करेंगे और लोगों को बताएँगे, मुझे ऐसी पूरी उम्मीद है। अगर आप लोगों के व्यूज ऐसे ही रहे और आप लोगों के इंटरेस्ट नहीं आया तो फिर हमें दूसरा कुछ करने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? तो इसलिए भरपूर शेयर करिए, लोगों को बताइए क्लास चल रही है और जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। कैसी लगी आज की क्लास कमेंट सेक्शन पे बताइएगा। बहुत दिन बाद पढ़ाकर बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों को। अब एमसीक्यू का सेशन तो अभी हम लाएँगे, क्वेश्चंस लाएँगे, लेकिन पढ़ा के अच्छा लग रहा है आप लोगों को। तो सभी विद्यार्थियों को आज के शाम की शुभकामनाएँ, अपना बहुत ध्यान रखना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you. शेयर करना, सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को, हिट लाइक बटन यदि क्लास पसंद आई हो तो, और सभी दोस्तों को बताना इस चैप्टर को नहीं पढ़ा तो क्या पढ़ा भाई, मजेदार है ना। अभी बहुत कुछ है हमारी पेटी में, हम बात करेंगे आगे टॉपिक में। Thank you, bye bye.